साथियों, कोरोना संकड का सामना करते हुए, नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ ये आर्थिक पैकेज आत्मा निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों, हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी, जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर बैंक के फैसले थे, और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें, तो ये करीब करीब, बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है, ये पैकेज भारत की जिडिफी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये, देश के विबिन वर्गों को, आर्थिक ववस्ता की कड़ियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज, दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को, ट्वेंटी लाग्स, ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को, एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में, लेंड, लेबर, लिक्विडिटी, और लॉज, सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज, हमारे कुटिर उद्ध्योक, गरह उद्ध्योक, हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक, हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज, देश के उस स्रमिक के लिए है, देश के उस किसान के लिए है, जो हर सिती, हर मौसम में, देश वास्चों के लिए, दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज, हमारे देश के मद्यम वर्क के लिए है, जो इमानदारी से टेक्स देता है, देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज, भारत ये उद्योग जगत के लिए है, जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्शे शुरू करके, आने वाले कुछ दिनों तक, वित्मंत्री जी द्वारा, आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित, इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों, आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए, बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ, अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है, कि बीते छे वर्षों में, जो रिफॉर्म्स हुए, उनके कारण, आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं, अधिक सक्षम, अधिक समर्थ, नजर आई है वर्ना, कौन सोच सकता था, कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी, वो पूरा का पूरा, गरीब की जेब में, किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ, वो भी तब हुआ, जब तमाम सरकारी दफ्तर बंद थे, ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्दमन, आधार, मोबाइल, जे ए एम, जेम की त्री सक्ति से जुड़ा, सिर्फ एक रिफॉम था, जिसका असर हमने अभी देखा इससे समझते हुए, आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है, इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी, और क्वालिटी भी सुनिस्चिद होगी साथियों, ये संकट इतना बड़ा है, कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई हैं, लेकिन इनी परिष्टितियों में हमने, देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष सक्ति, उनकी संयम सक्ति का भी दर्शन किया है, खास कर हमारे जो रेड़ी वाले भाई बहन हैं, ठेला लगाने वाले हैं, पट्री पर सामान बेचने वाले हैं, जो हमारे स्रमिक साती हैं, जो गरों में काम करने वाले भाई बहन हैं, उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं, तपच्चा किया हैं, जाक किया हैं, ऐसा कौन होगा, जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया, अब हमारा कर्टब यह हैं, उन्हें ताकत पर बनाने का, उनके आर्थि हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का, किसे ध्यान में रखते हुए, गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो, पशुपानक हो, हमारे मचवारे साती हो, संगटिक शेत्र से हो, या संगटिक शेत्र से, हर तबके के लिए, आर्थिक पैकेज में, कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का ऐलान किया जाएगा, साथियों, कोरोना संकट ने हमें, लोकल मैनुफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन, इसका भी महत्वा बराबर समझा दिया है, संकट के समय में, लोकल ने ही, हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है, लोकल सिर्फ जरुरत नहीं, बलकि हम सब की जिम्मेदारी है, समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें, अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा, आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे, लेकिन जब वहां के लोगों ने, उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचाश शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर गर्व किया, तो वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए, वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए, इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए भोकल बनना है लोकल के लिए भोकल बनना है न सिर्फ लोकल प्रोडक्स खरिदने हैं बल्कि उनका गर्व से प्रचार भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रयास होने तो हर बार आपके प्रति मेरी सरद्धा को और भड़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात मैसूस करता हूँ याद करता हूँ जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगर्य किया था ये भी कहा था कि देश के हैंलूम वरकर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड सर पर पहुँच गई इतना ही नहीं उससे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रयास था लेकिन परणा मिला बहुत अच्छा परणा मिला साथियों सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिन्दगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे दोगजदुरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चरण लोगडाउन फोर पुरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मैई से पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम करोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे